पुर्वति शामे हो जोति मय जय हो जय हो प्रकसार्यो जय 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 हो एका नवे बर्स परे बापुंक दांडी जात्रकु उच्ची वितकले प्रधान मंत्री नरिंद्रमुदी देशर स्वाधी नतर पचुस्तरी बर्स पुर्ती पाड़न पाई साबरमती आस्रमरू स्वाधी नतर अंब्रुत महच्चव आरम्भ इतिहास को पूनितरे जिबंत करिबार प्रायस भारतर स्वेदिची वैक्सिन रो पुरा बिश्व कु मिलीची लाभ आत्म निर्भर्षिड होई पुरा बिश्वर नजर्रे भारत भारतर संबीधान ओलोकतंत्र उच्च कोटिर देश स्वाधिन हेबार पचोस्तरी बर्ष पूर्ती अबसररे सुक्रबार साबरमती आस्रमरू स्वाधिन दर अंब्रुत महच्चवर सुभारंब करिचंती प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी एही महच्चव अगस्ट पंदर जाये चालीब लबन आइन बिरोधरे उनिस्ट तीरीस मसिया मार्च बारतरीकरे मात्मा गांधी एकासी जण पदजात्रिंक सहीत शाबरमती आस्रमरू दांडी मार्च आरंब करिथिले बापुंका लबन सत्याग्रहर स्म्रूती रे एही महच्चव को अरंब कर जाये ची भारतर स्वाधीन तर पचुस्तरी बर्स पूर्ती अबसर रे अम्रूत महच्चव कार्जक्रमरू एका अंसब हबरे प्रधारमंत्री साबरमती आस्रमरू दांडी मार्च को फ्लागफ करिथिले अपनी आजादी को लेकर भारत के नजरिये को पूरी दुनिया तक पहुचा दिया था ऐसा एतिहासिक और ऐसा इसलिए क्योंकि बापू की दांडी यात्रा में आजादी के आगर के साथ साथ भारत के स्वभाव और भारत के संसकारों का भी समावेश्था एही पदजात्रा भारत वासिंक मत्यरे गर्ब एबं आत्म निर्भरेता ब्रुद्धी करिबरे प्रमुक भूमिका ग्रहन करिथिला एहा कु पुनार भारत जिबंत करी पूनी थरे बापू एबं आमर महान स्वाधिनता संग्रामिंको आत्म निर्भर सिलतार स्रध्धान जली जणाई परिबा करोना वैक्सीन निर्मान करी भारत पुरा बिश्वर नजर को आसी परिछी देशरे प्रस्थुत वैक्सीन पुरा बिश्वा आगरे भारतर आत्म निर्भर सिलतर आभी मुख्यर परिचर देची कम के भाव से हम सब के दुख दूर करने में काम आ रहे हैं हमने दूख किसी को नहीं दिया लेकिन दूसरों का दूख कम करने में खुद को खपा रहे हैं यही भारत क्या दर्श है यही भारत का सास्वर दर्शन है यही आत्म निर्भर भारत का भी तत्व ज्यान है स्वाधिन अता संग्राम पचस्तरी बर्शरे आईडिया सफ़लता कार्चिय बंग समाधान एही पांचोटी स्तम्भ देशको आगको बढ़िवको प्रणा जुगाईबो बली प्रधान मंत्री कहिचनती शास्वत भारत की परंपरा भी है स्वाधिन ता संग्राम की परचाई भी है और आजाद भारत के गवरवान्वित करने वाली प्रगती भी है इसलिए अभी आपके सामने जो प्रेजेंटरेशन रखा गया उसमें अम्रुत महोच्षव के पांच स्तम्भों पर विशेश जोर दिया गया है Freedom Struggle, Ideas at 75, Achievements at 75, Actions at 75 और Results at 75 इसलिए पांच स्तम्भ आजादी की लडाय के साथ साथ आजाद भारत के सपनों और कर्तम्यों को देश के सामने रखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देंगे लोकमान्य तिलक का पुर्ण सराज आजाद हिन्द फाउजर दिल्ली चला आवान भारत चोड़ अंदलन रे होईतिबा बलिदान हुई अने कीची सिख्या पाई छो भारतर लोकतंत्र और संभी धान उच्चकोटीर एबंग पूरा बिश्व पाई दुरुष्ट्रांत पालटीची बोली एही अबसर रे प्रकास करितिले प्रधान मंत्री ब्यूरो रिपर्ट अर्गस्ट निउड